हेलो बच्चों, how are you? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज के हमारे इस सेशन में जो हमारा लिविंग वर्ल्ड है उसका हम नेक्स्ट लेक्चर लेने जा रहे हैं, दैट इज द 1.3, और ये है हमारे Taxonomic Category। ठीक है बेटा, तो इसमें हमें पढ़ना क्या है? तो जैसे बेटा आपको मालूम होगा कि आपने क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था, है ना, आपने क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था। तो classification is not a single step process. ठीक है, जो क्लासिफिकेशन है आपका बेटा वो कोई सिंगल स्टेप प्रोसेस तो है नहीं, इसमें जो है मल्टीपल स्टेप्स रहते हैं, ये आपको याद रखना है बेटा। ठीक है, मल्टीपल स्टेप्स जो है इसमें इन्वॉल्व रहते हैं, और ये मल्टीपल स्टेप्स जो है ये किस तरह से काम करता है वही हमें क्या करना है, सीखना है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ से आपका ये जो किंगडम है ना, यहाँ से आपका जो है Taxonomic Category जो है ये क्या होता है, स्टार्ट हो जाता है। किंगडम सबसे हायर, उसके नीचे फाइलम, अगर प्लांट है तो प्लांट में फाइलम के जगह पे क्या रहेगा, डिवीजन रहेगा। ठीक है, देन क्लास आएगा, ऑर्डर आएगा, फैमिली आएगा, जीनस आएगा एंड स्पेसीज आएगा। इसके नीचे आपको वेराइटी दिखेगा, तो वेराइटी उसमें नहीं आता है। तो यहाँ पे आपको सेवन कैटेगरी दिख रहे हैं। ठीक है, अब अगर हम लाइफ और डोमेन की बात करते हैं, ठीक है ना, तो इसको हम जो Taxonomic Category है उसमें कंसिडरेशन नहीं करते हैं। आपको पता होगा बेटा फाइव किंगडम है, जिसमें आपने किंगडम कौन से कौन से पढ़े होंगे, तो सबसे पहला जो है आपका वो है मोनेरा। ठीक है, सबसे पहला, सॉरी, सबसे पहला जो है वो क्या है, मोनेरा है, जिसमें क्या आते हैं, बैक्टीरिया आते हैं। सेकेंड जो है आपने कौन सा पढ़ा है, तो सेकेंड है प्रोटिस्टा। ठीक है, एंड उसके बाद आपने पढ़ा है फंगाई। ठीक है, नेक्स्ट जो है फंगाई है, उसके बाद प्लांटी, उसके बाद प्लांटी एंड उसके बाद कौन सा है, एनिमेलिया। ठीक है, तो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे हमें क्या करना है, हर एक इसको पढ़ना है, एक एक करके जो है क्लासीफाई करना है, किस तरह से क्लासीफाई किया गया है उसके बारे में हम क्या करते जाएँगे, पढ़ते जाएँगे। ठीक है, तो अब क्या होता है बेटा कि जैसे आपने ये किंगडम पढ़ा, किंगडम के बाद हो सकता है ना यहाँ पे सब किंगडम हो। ठीक है, यहाँ पे सब किंगडम जो है हो सकता है, यहाँ फाइलम है, यहाँ इसके बीच में क्या हो जाएगा, सब फाइलम। तो बेटा ये जो सेवन आपको दिख रहा है, kingdom, phylum, class, order, family, genus and species, इसको बोला जाता है बेटा ऑब्लिगेट कैटेगरी। यानी कोई भी प्लांट होगा कोई भी एनिमल होगा तो इसमें ये सेवन Category सेवन स्टेप जो है क्लासिफिकेशन में हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा। इसी चीज को रिवर्स फॉर्म में आपको दिखाया गया है, जैसे कि यहाँ पे किंगडम आपको कौन सा दिख रहा है, एनिमेलिया, ठीक है। तो किंगडम एनिमेलिया है और इसमें देखिए बहुत सारे फाइलम होंगे। देखिए ना यहाँ पे दिखा है एक दो तीन चार पाँच छह, ऐसे, यानी एक किंगडम में बहुत सारे फाइलम है। फाइलम क्या है, कॉर्डेटा है। कॉर्डेटा का मतलब क्या होता है बेटा, कॉर्डेटा का मतलब होता है जिसमें क्या प्रेजेंट हो, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट हो, ठीक है। अब ये नोटोकॉर्ड क्या होता है, ठीक है ना, तो ये हम आगे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो नोटोकॉर्ड क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है। Then हमारे फाइलम कॉर्डेटा में कौन से मेंबर है ये, मैमल्स। मैमल्स यानी क्या, जिसमें क्या प्रेजेंट रहेगा, तो इसमें प्रेजेंट रहेगा मैमरी ग्लैंड। अब ये मैमरी ग्लैंड क्या होता है, तो मैमरी ग्लैंड यानी कि मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड, ठीक है ना। यहाँ पे दिया है मिल्क ग्लैंड इसको बोलते हैं, ठीक है। एंड उसमें कौन सा मेंबर आएगा, तो उसमें आएगा प्राइमेट्स। ऑर्डर कौन सा है, देखो बेटा ऑर्डर कौन सा है, प्राइमेट्स है, ठीक है, जिसमें कोलार बोन्स प्रेजेंट रहेंगे और ग्रास, ग्रास्पिंग फिंगर यानी किसी भी चीज को पकड़ने की एबिलिटी रहेंगी, ठीक है ना, that is the primates. Family कौन सा है, तो फैमिली है होमिनिडी। फैमिली जो है वो क्या है, होमिनिड्स है, ठीक है। तो इसमें आपको फ्लैट फेसेस, जैसे हमारे फेस कैसे होते हैं, फ्लैट होते हैं। अब एनिमल्स के देख लो, कैटल्स वगैरह को देख लो, उनके फ्लैट होते हैं क्या, नहीं होते हैं। या फिर थ्री डायमेंशनल विजन, आप इधर उधर हर एक तरफ देख पाते हो ना, तो थ्री डायमेंशनल विजन। उसके बाद जीनस जो है होमो है, ठीक है। हम ह्यूमन बीइंग का जो जीनस है वो क्या है, होमो है, ये आपको याद रखना है। एंड इसमें आपको इरेक्ट पोस्चर जो है, अपराइट पोस्चर देखने को मिलता है। हम ह्यूमन बीइंग खड़े होते हैं ना, और हमारे पास क्या होता है, लार्ज ब्रेन होता है, वेल डेवलप्ड ब्रेन होता है। और स्पेसीज जो है हमारा वो क्या है, सेपियंस है, ठीक है। हमारा जो स्पेसीज है वो क्या है, सेपियंस है। होमो, होमो क्या है, ये जीनस है। जो होमो, होमो है ये क्या है, जीनस है। सेपियंस क्या है यहाँ पे, स्पेसीज है, ठीक है ना। तो जिसमें आपको स्कल बोन जो है वो काफी क्या रहता है, थिन रहता है, जिसको क्रैनियम बोला जाता है, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, क्रैनियम, ठीक है, क्रैनियम बोला जाता है। स्कल बोन यानी क्या, क्रैनियम। एक एक चीज आपको पढ़ना है बेटा, एक एक चीज आपको समझना है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। यहाँ पे एक एक पॉइंट आपके लिए मैं वही लाया हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आपको एक चीज समझना होगा, यहाँ पे जितने भी टर्मिनोलॉजी दिए हुए हैं आपको एक एक चीज जो है वहां पे आपको क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। सबसे पहले देखिए, classification is not a single step process. ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जो क्लासिफिकेशन होते हैं ये सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं होते हैं।
इसमें क्या होता है? Involve the hierarchy of steps. जैसे आप किसी छत पे चढ़ोगे, ठीक है, किसी छत पे आपको चढ़ना है तो क्या होते हैं, इसके बीच में क्या होते हैं, सीढ़ी होते हैं। तो क्या आप डायरेक्टली छत पे चले जाते क्या? नहीं, इस पे मल्टीपल स्टेप्स फॉलो करके आप ऊपर की तरफ जाते हो ना। सेम क्लासिफिकेशन भी क्या है, एक सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, इसमें हायरार्ची है, एक लेवल है, ठीक है ना। तो उसी को क्या बोला जाता है, रैंक और कैटेगरी बोला जाता है। बेटा रैंक, कैटेगरी और टैक्सोन, इसका क्लासिफिकेशन भी आपको मैं समझाऊँगा, ठीक है। जैसे किंगडम से आपने स्टार्ट किया और लास्ट क्या रहेगा आपका स्पीसीज। किंगडम है, फाइलम है, डिवीजन है, डिवीजन बोलो या फाइलम, क्लास है, ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस है और स्पीसीज है। तो सबसे पहले जो वर्ड है टैक्सोन है ना, सबसे पहले जो वर्ड टैक्सोन है इसको सबसे सामने कौन लाया, किसके लिए, एनिमल्स के लिए। ध्यान दीजिए यहाँ पे ये किसके लिए बोल रहा है, एनिमल्स के लिए। तो एडोल्फ मेयर, साइंटिस्ट का नाम क्या है, एडोल्फ मेयर। ये आपको याद रखना है। जो वर्ड टैक्सोन है किस चीज के लिए, एनिमल्स के लिए। कौन लाया सबसे पहले, एडोल्फ मेयर ने लाया। ये वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है सेंटेंस। एंड जो टैक्सोन वर्ड है किसके लिए, प्लांट्स के लिए। किसने लाया, एच एस लाम ने लाया, एच एस लाम ने। तो ये दोनों नाम आपको बेटा पता होना चाहिए नीट अप, नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन आता है कि which scientist is called the Darwin's of twentieth century, यानी ट्वेंटी सेंचुरी का, बीसवीं सदी का डार्विन्स किसे बोला जाता है? तो किसको बोला जाता है, अर्नस्ट मेयर को। ये आपके लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके साथ और क्या नाम है और क्या बोला जाता है अर्नस्ट मेयर को, तो अर्नस्ट मेयर को बोला जाता है इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट, ठीक है। ये याद रखना है बेटा, अर्नस्ट मेयर को बोला जाता है इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट, ठीक है। चलिए ये आपको साइंटिस्ट के नाम हो गए, कुछ बेसिक और पर्टिकुलरली जो है साइंटिस्ट से रिलेटेड नाम आ गए कि यानी किसने किसकी डिस्कवरी की, किसने किसको नाम दिया। अब आ जाते हैं बेटा कि unit of evol unit of evolution. जैसे मान के चलो कि मैं बोलूँगा कि इवोल्यूशन हुआ है किसमें, ह्यूमन बीइंग में। ह्यूमन बीइंग में क्या हुआ है, इवोल्यूशन हुआ है, ठीक है। तो ह्यूमन बीइंग में जो इवोल्यूशन हुआ है वो कितने जनरेशन के बाद, यानी देखो यहाँ से फर्स्ट जनरेशन, सेकेंड जनरेशन, ऐसे ऐसे आ गया फिफ्टी जनरेशन, है ना। बहुत सारे जनरेशन जाने के बाद आपको चेंजेस दिखेगा ना, या ऐसा हो जाएगा कि मुझमें दिख जाएगा इवोल्यूशन, मेरे आने वाले जो नए जनरेशन है उसमें दिख जाएगा, कभी दिखेगा क्या? नहीं। तो बेटा ये ध्यान में रखना है आपको कि पॉपुलेशन है ना, पॉपुलेशन, क्योंकि जब भी बात आती है क्लासिफिकेशन की तो हम क्या बोलते हैं, बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन यानी कि स्पीसीज। तो अगर आपको यूनिट ऑफ इवोल्यूशन पूछे तो याद रखना है बेटा, यूनिट ऑफ इवोल्यूशन यानी कौन सा आएगा, तो यूनिट ऑफ इवोल्यूशन में आएगा आपका कौन सा, ये ध्यान में रखना है। यूनिट ऑफ इवोल्यूशन में आ जाएँगे बेटा पॉपुलेशन।
यूनिट ऑफ इवोल्यूशन में कौन सा आ जाएगा? पॉपुलेशन आएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो हायरार्की क्या है? तो अभी आपको बताया ना हायरार्की क्या है, एक सीढ़ी है, लैडर और position of the classification. Ladder यानी क्या, सीढ़ी में आपने देखे ना ऐसे आरवा रखा हुआ रहता है, ठीक है ना, तो वो इसी तरह से, ठीक है। तो ये क्या है, हायरार्की क्या है आपका, एक लैडर है, ठीक है, लैडर और पोजीशन ऑफ the classification. एक के बाद एक स्पीसीज है, जीनस है, फैमिली है, ऑर्डर है, क्लास है, या डिवीजन फाइलम बोलो, एंड then kingdom है, इस तरह से। The particular level of hierarchy in the classification is called taxa, है ना, जो भी उसमें बिलोंग करेंगे उसको क्या बोलेंगे, टैक्सा। चलिए एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल ले लिया, फॉर एग्जाम्पल कि मैं ले लेता हूँ एग्जाम्पल यहाँ पे ह्यूमन बीइंग का ही ले लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने क्या लिख दिया, सेपियंस, मैंने यहाँ पे लिख दिया सेपियंस, ठीक है। तो ये जो सेपियंस है ये क्या है, ये है स्पेसीज, ये क्या है, ये है स्पीसीज, ठीक है। और ये स्पीसीज का क्या है, सबसे लोवेस्ट रैंक है, ठीक है। ये जो रैंक है ये क्या है, सबसे लोएस्ट रैंक है। देखिए यहाँ पे मैं आपको तीन चीज समझा रहा हूँ बेटा, ठीक है। ये जो वर्ड है स्पीसीज का नाम जो है यानी कि सेपियंस, ठीक है, इसको बोला जाता है बेटा टैक्सॉन, ठीक है। स्पीसीज जो है ये क्या है इसका, ये है कैटेगरी, ठीक है, ये क्या है कैटेगरी। और ये जो लोएस्ट रैंक दिख रहा है ये क्या हो गया बेटा, नाम से ही पता चल रहा है रैंक। तो ये आपको समझ में आ गया हो कि रैंक, कैटेगरी और टैक्सॉन में क्या डिफरेंस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे आपको और क्लियर करते जाएँगे, एक एक चीज आपको बताए जाएँगे। ऑल कैटेगरी टुगेदर है ना, ऑल कैटेगरी टुगेदर यानी कौन से, तो याद करो आपने क्या पढ़ा था, जीनस है, स्पीसीज, स्पीसीज है, जीनस है ना, ये सेवन कैटेगरी है, ये मिलके क्या बनाते हैं, टैक्सोनॉमिक हियरार्ची बनाते हैं। लेकिन ऐसे ही डेवलप तो हियरार्ची डेवलप नहीं होगा, है ना। तो सबसे पहले जिसको प्रपोज किया उस साइंटिस्ट का नाम क्या था, लीनियस हियरार्ची। सबसे पहला जो हियरार्ची आया, हायरार्ची टेबल आया, उसको लिनानियन हायरार्ची बोला गया। क्यों, है ना, लिनानियन हियरार्ची क्यों बोला गया, क्योंकि लिनानियन हियरार्ची जो है वो सबसे पहले आया, इसीलिए इसका नाम जो है क्या दिया गया, लीनियस या फिर लिनानियन हियरार्ची, ठीक है। अब इसमें इन्होंने क्या यूज किया क्या नहीं यूज किया, इस पे बेटा क्वेश्चन आते हैं, इस पे जो है क्वेश्चन आते हैं नीट में, और ये इस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो लिनानियन हियरार्ची में सिर्फ फाइव कैटेगरी रखा गया, ये आपको याद रखना है। ये एक क्वेश्चन आ सकते हैं कि कितने कैटेगरी यूज किया गया था और कौन से कौन से किया गया था। तो देखिए यहाँ पे इन्होंने एक कैटेगरी यूज किया है जो अभी के टेक्सोनॉमिकल हियरार्ची में हम यूज नहीं करते हैं, और वो है वेराइटी। उसके बाद स्पेसीज है, जीनस है। जीनस के बाद देखो इन्होंने क्या मिस कर दिया है, तो मिस किया है इन्होंने क्या, फैमिली। इन्होंने मिस क्या किया है? फैमिली। ये आपको याद रखना है, है ना। इन्होंने फैमिली को क्या कर दिया? मिस कर दिया। ऑर्डर एंड ऑर्डर के बाद क्या आ गया? क्लास। क्लास के बाद देखो बेटा यहाँ पे क्या आना चाहिए था, यहाँ पे आना चाहिए था डिवीजन, या फिर डिवीजन के बाद क्या आना चाहिए, डिवीजन या फिर फाइलम, है ना। एंड लास्ट क्या होना चाहिए था बेटा, लास्ट होना चाहिए था किंगडम। तो ये तो आया नहीं, है ना। तो देखो इनके क्लासिफिकेशन में ये जो वेराइटी है ये एक्स्ट्रा आ गया था, ये जो कि अभी के हमारे टेक्सोनॉमिकल हायरार्की में नहीं है। और क्या-क्या इन्होंने छोड़ दिया था, तो इन्होंने फैमिली छोड़ दिया था, डिवीजन या फाइलम दोनों में से प्लांट के लिए डिवीजन और एनिमल के लिए फाइलम यूज होता है, तो ये छोड़ दिया था, और किंगडम छोड़ दिया था, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है कि इन लिनानियन हायरार्की not used, क्या क्या यूज नहीं किया गया था, ये देखिए यहाँ पे तो किंगडम दिया हुआ है आपका, फैमिली दिया हुआ है, ठीक है, किंगडम एंड फैमिली, ठीक है। उसके बाद फाइलम एंड डिवीजन भी यूज नहीं किया गया था, ये आपको याद रखना है, ये मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Later last one was discarded, बाद में क्या हो गया, लास्ट वन को डिस्कार्ड कर दिया गया, वेराइटी को डिस्कार्ड कर दिया गया और तीन कैटेगरी को ऐड किया गया, और वो क्या क्या है, तो वो है फैमिली, फाइलम या डिवीजन या किंगडम। ये बेटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि लिनानियन हायरार्की में क्या था एक्स्ट्रा, तो वेराइटी था, क्या नहीं था तो family, division and kingdom. Division के जगह पे फाइलम, डिवीजन दोनों आएगा, है ना, और किंगडम, ये तीन कैटेगरी जो है उसमें नहीं था, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस हिसाब से अभी जो हमारे पास हुआ वो टोटल कितने, सेवन है ना, वो कितने टोटल सेवन जो है ऑब्लिगेट कैटेगरी हो गया, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा जो है इंटरमीडिएट कैटेगरी भी आता है, ठीक है ना। जैसे किंगडम के बाद मैं सब किंगडम यूज कर सकता हूँ, डिवीजन के बाद मैं सब डिवीजन या डिवीजन के ऊपर सुपर डिवीजन यूज कर सकता हूँ, ठीक है ना। लेकिन ये सभी के लिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन ये जो सेवन कैटेगरी है ये सभी के लिए क्या रहेगा, कंपलसरी रहेगा। ईच कैटेगरी और टैक्सॉन और rank refer to as a unit of classification. हर एक है ना, जितने भी है हर एक को क्या बोला गया, यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन। क्यों? क्योंकि एक के भी, एक भी अगर एब्सेंट है तो क्लासिफिकेशन पॉसिबल नहीं है। तो जैसे मैंने सेपियंस यूज किया, तो सेपियंस क्या है, एक स्पीसीज है ना, तो उस टाइम में आप इसको टैक्सॉन बोलोगे, उसको क्या बोलोगे, टैक्सॉन। लेकिन मैं सेपियंस बोलूंगा, जैसे रोजा साइनेंसिस है तो साइनेंसिस सेपियंस, तब क्या बोलूंगा मैं इसको, टैक्सा बोलूंगा, यानी जहां पे एक से ज्यादा स्पीसीज। तो ये प्लूरल वर्ड है टैक्सा, और सिंगुलर वर्ड क्या है, टैक्सॉन। ये आपको याद रखना है। तो ग्रुप रिप्रेजेंट, तो कौन से कौन सी चीज है, तो ये किंगडम है, फाइलम है, फाइलम के जगह पे प्लांट रहेगा, एनिमल के जगह पे अगर प्लांट है तो वहां पे डिवीजन वर्ड यूज करना है, ठीक है। उसके बाद क्लास है, ऑर्डर है, फैमिली है, जीनस है और स्पीसीज है, ठीक है।
Category further denotes rank, ये डिनोट्स क्या करता है? रैंक को, ठीक है। तो सबसे नीचे कौन आता है? स्पेसीज, ठीक है ना। सबसे नीचे कौन आएगा? स्पेसीज आएगा। अगर मैं आपको दिखा दूं कि किस तरह से, तो आप देख सकते हो कि ये देखिए सबसे नीचे देखिए, ठीक है, यहाँ पे आपको उल्टा दिखाया है, तो सबसे नीचे देखा जाए अगर तो ये देखिए ये है स्पीसीज सबसे लोएस्ट, और इसके बिना क्लासिफिकेशन नहीं हो सकता, ठीक है बेटा। तो ये जो है ये क्या है? रियल है। ये जो आप क्लासिफिकेशन पढ़ते हो ना, क्लासिफिकेशन में स्पेसीज जो है ये क्या है? रियल है। सिर्फ और सिर्फ स्पेसीज ही क्या है? रियल एग्जिस्टेंस है। बाकी जो है ये क्या है? ये तो बाकी के क्या किए गए हैं? ये ग्रुप किए गए हैं। बाकी जितने भी मेंबर है वो क्या है? ग्रुप किया हुआ है। ये आपको याद रखना है बेटा। चलिए तो अब हम इससे आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो मैं आपको बता रहा था कि इसमें हाईएस्ट रैंक कौन सा है, लोएस्ट कौन सा है। देखिए यहाँ पे अगर देखेंगे आप तो स्पेसीज जो है ये सबसे क्या है? लोएस्ट रैंक है, है ना, ये याद रखना है बेटा, ये सबसे क्या है? लोएस्ट रैंक है। जीनस को अगर आप देखो तो जीनस क्या है? फर्स्ट हायर रैंक। ध्यान से देखिए और समझिए, है ना, क्योंकि स्पेसीज सबसे छोटा है तो उससे सबसे सब, मतलब उसके बाद कौन है? तो फर्स्ट हायर रैंक में कौन आएगा? जीनस। फर्स्ट हायर रैंक में कौन आएगा? जीनस आएगा। और अगर सबसे हाईएस्ट रैंक की अगर हम बात करते हैं तो उसमें कौन आता है बेटा? किंगडम। उसमें, उसमें क्या आएगा? किंगडम आएगा। ये आपको ध्यान में रखना है बेटा, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट स्लाइड पे बढ़ेंगे। Total number of obligate category कितना? तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि टोटल नंबर कितना है, सेवन, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो जो टैक्सोनॉमिक हायरार्की है उसका दूसरा नाम क्या है? लिनानियन हायरार्की। क्यों दिया गया इसका नाम लिनानियन हायरार्की? क्योंकि इसने सबसे पहले इसको बारे में बताया। याद कीजिए, इस इन्होंने एक एक्स्ट्रा यूज किया था, that is the variety, जिसको बाहर निकाल दिया गया। इन्होंने क्या यूज नहीं किया था? तो इन्होंने यूज नहीं किया था वो था फैमिली, ठीक है, उन्होंने फैमिली यूज नहीं किया था। उसके बाद उन्होंने फैमिली यूज नहीं किया था, then उसके बाद और क्या यूज नहीं किया था? उसके बाद डिवीजन बोलो या फिर फाइलम बोलो, ये यूज नहीं किया था। एंड उसके साथ साथ जो है किंगडम, ठीक है ना, उसके साथ साथ किंगडम, ये तीन चीज इन्होंने यूज नहीं किया था, ठीक है। और ये यूज किया था तो इसको निकाल दिया गया, और ये यूज नहीं किया गया था तो बाद में इसको इंट्रोड्यूस किया गया। तो मेन एम ऑफ टैक्सोनॉमी क्या है? तो मेन एम है कि place organism in appropriate rank, हर एक ऑर्गेनिजम्स को अपने एक रैंक पे रखा जाए। तो अभी हम अलग-अलग जो टैक्सोनॉमिक रैंक है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और एक चीज बेटा कि अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कीजिएगा, और ठीक है, और, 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 और एक चीज है कि आप चाहे व्हाट्सएप पे हो, या फिर आप इंस्टाग्राम पे हो, या फिर आप टेलीग्राम पे हो, ठीक है। तो आप बायोलॉजी लॉन्चर वहाँ पे सर्च कीजिए, ठीक है। अगर आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम पे इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको ये P P T F, P P T का जो नोट्स है या पीडीएफ नोट्स रहेंगे ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप बायोलॉजी लॉन्चर जो है इसको आप फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट था, मैंने इसलिए आपको बता दिया। तो स्पेसीज सबसे लोएस्ट मोक रैंक है और इसीलिए ये क्या है, बेसिक यूनिट है, क्योंकि इसके बिना क्लासिफिकेशन नहीं हो सकता, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो species having very less general character, species में जो है जनरल कैरेक्टर जो है बहुत ही कम होता है, ये आपको याद रखना है। एंड किंगडम में जनरल कैरेक्टर बहुत ही ज्यादा होता है, ठीक है। ये पॉइंट जो है ये क्या है, कंपेरेटिव है, इस पे क्वेश्चंस आते हैं, ये आपको याद रखना है कि स्पेसीज में लेस जनरल कैरेक्टर है और किंगडम में मोर जनरल कैरेक्टर है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Then देखिए, less common, less common and specific character in kingdom, ठीक है, क्या बोल रहे हैं, less common and specific character in kingdom. अगर किंगडम की अगर हम बात किया जाए तो वहाँ पे कॉमन कैरेक्टर क्या रहेंगे, लेस रहेंगे, और स्पेसिफिक कैरेक्टर क्या रहेंगे, मोर रहेंगे, ये आपको याद रखना है बेटा। Then common and specific character go on decreasing from species to kingdom. जैसे जैसे आप कॉमन कैरेक्टर और स्पेसिफिक कैरेक्टर की बात करते हो, पर्टिकुलरली स्पेसिफिक कैरेक्टर, तो जैसे जैसे आप स्पेसीज से किंगडम की तरफ जाओगे वैसे वैसे स्पेसिफिक कैरेक्टर क्या होते जाएँगे, कम होते जाएँगे, ठीक है ना। हम ह्यूमन बीइंग है और अब प्लांट्स कोई मैंगो है, इनके बीच में देखो बहुत सारे डिफरेंस है, लेकिन जब हम किंगडम लेवल पे चले जाएँगे तो कुछ माइनर डिफरेंस रहेगा, वहाँ पे कॉमन कैरेक्टर जो है आपका वो कम हो जाएगा, जनरल कैरेक्टर जो है आपको ज्यादा दिखेंगे, ठीक है। The two plants and animal kingdom which rank is lowest, है ना, अगर पूछा जाता है कि कोई भी प्लांट किंगडम है, एनिमल किंगडम है, तो उसका जो रैंक है, लोएस्ट रैंक वो क्या है, तो वो है उसका स्पेसीज, और species is the lowest category, है ना, ये आपको याद रखना है बेटा। Then biological species concept was given by, सबसे पहले जो स्पेसीज कंसेप्ट है वो किसने दिया, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है, अर्नस्ट मेयर ने दिया। इसको ट्वेंटी सेंचुरी का डार्विन भी बोला गया है, अभी अभी आपको मैंने बताया था, ठीक है। Then potential of interbreeding, interbreeding मतलब क्या, जो सेक्सुअल इंटरकोर्स कर सके वो कौन करेगा, स्पेसीज करेंगे, ठीक है। तो स्पेसीज में ये कैपेबिलिटी होती है, ये आपको याद रखना है कि स्पेसीज रियल एग्जिस्टेंस है और ये इंटरब्रीड कर सकते हैं, ये इंटरब्रीड कर सकते हैं, रिप्रोडक्टिवली आइसोलेटेड नहीं रहते हैं एक दूसरे से, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
Which category have real existence, तो कौन सा है कैटेगरी जिस रियल एग्जिस्टेंस है? स्पेसीज, ठीक है ना। मान के चलो मैंने species A B C D ऐसे देखा, ये दोनों एक जैसे दिख रहे हैं, ये दोनों एक जैसे, मैंने इसका एक जीनस दे दिया, इसका एक जीनस, ये रियल एग्जिस्टेंस है, ये तो मैंने कैरेक्टर के बेस पे ग्रुपिंग कर दिया ना, ठीक है ना। तो रियल एग्जिस्टेंस सिर्फ और सिर्फ किसका रहता है? स्पेसीज का। Which category is की पोजीशन इन क्लासिफिकेशन, तो स्पेसीज, क्योंकि स्पेसीज नहीं है तो क्लासिफिकेशन पॉसिबल नहीं है, तो इसीलिए स्पेसीज को क्या बोला जाता है? की पोजीशन। ये आपको याद रखना है बेटा, ये सब जितने भी हाईलाइटेड पॉइंट्स है। मोर्फोलॉजिकली क्या है? सिमिलर है, ठीक है, सेम टाइप है एंड जेनेटिक मटेरियल भी सेम है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? स्पेसीज, क्योंकि अलग-अलग स्पेसीज रहेगा, जीनस रहेगा, उसमें डिसिमिलरिटी आ जाएगा, लेकिन सेम टाइप और सेम अमाउंट में जेनेटिक मटेरियल है, मोर्फोलॉजिकली भी सिमिलर है, तो वो क्या हो सकता है? कॉमन स्पेसीज हो सकता है। Morphologically similar, difficult to distinguish but can not able to interbreed. ध्यान से देखिए, मोर्फोलॉजिकली क्या है? सिमिलर है, है ना। मोर्फोलॉजिकली जो है खुली आंखों से आप देखोगे तो सिमिलर दिखेगा, लेकिन एक दूसरे से डिफिकल्टीज आप यानी दोनों में डिस्टिंक्ट नहीं बता सकते हो, लेकिन इंटरब्रीड भी नहीं करेगा वो, सेक्सुअल इंटरकोर्स भी नहीं करेगा। तो इस टाइप के स्पेसीज को क्या बोलते हैं? सिबिलिंग स्पेसीज, यानी ऐसा बोल सकते हैं कजन स्पेसीज, है ना। कजन्स होते हैं ना, भाई बहन, कजन्स, ठीक है, कजन सिस्टर, कजन ब्रदर, ऐसे टाइप के स्पेसीज होते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया किसका, ड्रोसोफाइला सीडो, सीडोस्कोरा है, एंड दूसरा जो है वो है ड्रोसोफाइला पर्सिमेलिस, ठीक है। तो यहाँ पे दो स्पेसीज है, दोनों जीनस एक ही है, ध्यान से देखिए, ड्रोसोफाइला ड्रोसोफाइला स्पेसीज दोनों क्या है, डिफरेंट है। तो ये मॉर्फोलॉजिकली सेम दिखते हैं, है ना, मॉर्फोलॉजिकली सेम। आगे मैं आपको फोटो भी दिखाऊंगा इसका, ठीक है। तो मॉर्फोलॉजिकली जो है ये क्या दिखते हैं, सेम दिखते हैं। ये देखिए, ये चलिए मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ, ये देखिए ड्रोसोफाइला परमिलिस है और ये है ड्रोसोफाइला सीडो, सीडोस्कोरा, ठीक है। तो ये दोनों मॉर्फोलॉजिकली क्या है, सिमिलर है, लेकिन ये इंटरब्रीड नहीं कर सकते। ऐसे स्पेसीज को बेटा कौन सा स्पेसीज बोलते हैं, तो सिबिलिंग स्पेसीज बोलते हैं। ये याद रखना है बेटा, ये पॉइंट याद रखना है कि सिबिलिंग स्पेसीज किसे बोला जाता है, ठीक है। Common species form different species, देखो क्या बोल रहा है कि कॉमन स्पेसीज था लेकिन अब वो डिफरेंट स्पेसीज है ना, common species form different species, क्यों? क्योंकि भैया वो रहने लगा अलग-अलग जगहों पे, है ना, तो अलग-अलग जगहों पे रहने लगा, इसलिए आइसोलेट हो गया वो अपने जगहों पे। तो इस टाइप के स्पेसीज को क्या बोलते हैं हम, एलोपेट्रिक स्पेसीज। जैसे आपको the northern spotted owl है, है ना, एंड उसके साथ साथ जो है मैक्सिकन स्पॉटेड ऑल है, तो ये दोनों कॉमन थे, एक ही थे, ठीक है, मान के चलो एक ही स्पेसीज थे, ये दो अलग-अलग जगहों पे गए, तो ये दोनों स्पेसीज जो बन गए that is the एलोपेट्रिक स्पीसीज, यानी पहले रहना एक ही जगह था लेकिन अब अलग जगहों पे रहने लगे और इसीलिए इन स्पीसीज का जो नाम है अब वो क्या हो गया, डिफरेंट हो गया। ठीक है, यहाँ पे आप देख लीजिए ये एनाफिलस एट्रोपर्वस है और दूसरा एनाफिलस मैक्यूलिपेनिस है। ठीक है, ये दोनों जो है आपको मॉर्फोलॉजिकल जो है थोड़ा बहुत डिफरेंस दिखेगा, लेकिन दोनों का जीनस क्या है, एक ही है। ठीक है, चलिए कॉमन स्पीसीज फॉर्म है ना, common species form different species, common species था लेकिन क्योंकि उसमें म्यूटेशन हो गया, क्योंकि उसमें म्यूटेशन हो गया इसलिए उन्होंने डिफरेंट टाइप्स के स्पीसीज बना लिए। ठीक है ना, और वो रिप्रोडक्टिवली आइसोलेट हो गया, मतलब अब एक दूसरे से इंटरब्रीड नहीं कर सकता, तो इसलिए उसको क्या बोला जाएगा, सिम्पैट्रिक स्पीसीज। एग्जाम्पल है यहाँ पे आपका एप्पल मैगोट्स फ्लाई, ठीक है, और उसके बाद मिडास किकिट्स है और ऑर्का किलर व्हेल है। यहाँ पे अलग-अलग आपको एग्जाम्पल दिया है जिसमें क्या बताया गया है कि वो कॉमन स्पीसीज था लेकिन उसमें क्या हो गया बेटा, इसमें हो गया म्यूटेशन। देखो आपने अलग-अलग तीन क्राइटेरिया यहाँ पर, सिबिलिंग स्पीसीज, एक ही स्पीसीज मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर दिखेगा लेकिन वो इंटरब्रीड नहीं करेगा, ये सिबलिंग स्पीसीज कहलाया उसने। ठीक है, उसके बाद आपने देखा कि एक कॉमन स्पीसीज था लेकिन जियोग्राफिकल आइसोलेशन के कारण, अलग-अलग जगहों पे रहने के कारण वो इंटरब्रीड नहीं कर पाएगा। ठीक है ना, तो उसको हमने क्या बोला, एलोपेट्रिक। अब देखिए कि स्पीसीज एक ही था लेकिन अब क्या हो गया, डिफरेंट स्पीसीज बना लिया। क्यों डिफरेंट स्पीसीज बना लिया, क्योंकि यहाँ पे म्यूटेशन हो गया, तो उसको हम बोलते हैं बेटा सिम्पेट्रिक स्पीसीज। तो यहाँ पे मैंने आपको तीन अलग-अलग टाइप्स के स्पीसीज फॉर्मेशन के बारे में बताया जो कि आपके लिए क्या है बेटा, इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। Taxonomic study consider as group of individual organisms with fundamental similarity. देखो फंडामेंटल सिमिलरिटी उसको हम क्या बोलेंगे, स्पीसीज। उसको हम क्या बोलेंगे, अगर कोई ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल है और वो ऑर्गेनिज्म इंटरब्रीड कर सकता है और उसमें फंडामेंटल सिमिलरिटीज है तो उसे हम क्या बोलते हैं, स्पीसीज। ये याद रखना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैंगीफेरा इंडिका यानी क्या आम, मैंगीफेरा जीनस है, इंडिका स्पीसीज। सोलानम ट्यूबरोसम यानी कि आलू, ठीक है ना, पोटैटो, तो सोलानम जीनस है, ट्यूबरोसम क्या है, स्पीसीज है। And Panthera leo, Panthera genus है, लियो क्या है, स्पीसीज है, यानी लायन, ठीक है ना। पैंथेरा टाइग्रिस, तो पैंथेरा जीनस है, लियो क्या है, स्पीसीज है, लायन, ठीक है, टाइगर, ठीक है। लियो है तो लायन और टाइग्रिस है तो tiger. All the three names जिसमें इंडिका है, ट्यूबरोसम है और लियो है, ये सभी किसको रिप्रेजेंट करता है, स्पेसिफिक एपिथेट्स, यानी किसके बारे में बता रहा है ये आपको, तो ये बता रहा है आपको स्पीसीज के बारे में।
ये बता रहा है स्पेसीज, स्पेशल एपिथेट्स यानी क्या? स्पेसीज। एंड जो फर्स्ट वर्ड है मैंगीफेरा है या फिर सोलैनम है, पैंथेरा है, ये किसके बारे में बता रहा है? जेनरा, यानी किसके बारे में? जीनस के बारे में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Then word आता है second, that is the genus. तो जीनस यानी जो भी ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीसीज रहेंगे उसको एक जीनस में डाल दिया जाएगा, जो भी ग्रुप ऑफ रिलेटेड रहेंगे, ठीक है ना। तो each genus have one और मोर देन वन स्पेसिफिक एपिथेट्स, है ना, यानी एक जीनस में एक से ज्यादा एपिथेट्स हो सकता है, ठीक है। The specific name for human beings right as homo sapiens. तो होमो क्या है? जीनस, और सेपियंस क्या है? स्पेसीज, ठीक है। तो यहाँ पे हम होमो सेपियंस की जब बात करते हैं तो जीनस यहाँ पे होमो है और सेपियंस एक ही स्पीसीज है, ठीक है। तो जीनस क्या है? तो genus related group of related species. ये बात आपको मैंने पहले बताया कि स्पीसीज यानी group of individual having fundamental character is similar, और जीनस की बात आएँगी तो group of related species, family की बात आएँगी तो ग्रुप ऑफ रिलेटेड जीनस, ये सब कॉमन पॉइंट्स हैं। जेनरा आर एग्रीगेट्स और closely related, that is the species. तो जेनरा किसके क्लोजली रिलेटेड रहेगा, उसमें कौन मेंबर का एग्रीगेशन रहेगा? स्पीसीज का, ये ऑलरेडी हमने पढ़ा है। तो फॉर एग्जांपल पोटैटो है, ब्रिंजल है, है ना, ये दो अलग-अलग क्या है? स्पीसीज है, लेकिन दोनों बिलोंग्स करते हैं एक जीनस से, that is the Solanum. एक जीनस से बिलोंग करते हैं, that is the Solanum. First higher rank, ये जब मैंने आपको सेवन Taxonomic Category बताया था तभी बताया था कि फर्स्ट सबसे लोएस्ट मोस्ट रैंक जो है वो स्पीसीज है, सबसे लोएस्ट मोस्ट रैंक जो है लोअर मोस्ट वो स्पीसीज है, और फर्स्ट हायर जो है वो क्या है? जीनस है। सबसे हायर किंगडम, सबसे जो हायर है वो क्या है? वो किंगडम है, ठीक है, वो क्या है? किंगडम। लेकिन जो सबसे फर्स्ट है ना, first higher rank, that is the genus. Genus having only one living species हो सकता है ना, जैसे अभी आपने होमो सेपियंस पढ़ा, मैंने बताया ना इसमें सिर्फ एक स्पीसीज है, तो इस टाइप के जीनस को बोला जाता है मोनोटाइपिक जीनस। यानी एग्जांपल देखो दिया है मोनो और रिसिनस। रिसिनस क्या? एरंडी, है ना, एरंडी यानी क्या, जो आप, अ, प्लांट देखते हो ना, ऐसे लीव्स होते हैं, ऐसे टाइप के लीव्स होते हैं, है ना, ऐसे, ठीक है। रिसिनस कम्युनिकस नाम रहता है इस प्लांट का, एरंडी भी इसको बोलते हैं, ओके, कैस्टर, कैस्टर सीड बोलते हैं, ठीक है, कैस्टर प्लांट। तो ये है रिसिनस। तो ये दोनों ऐसे जीनस है जिसमें एक ही स्पीसीज होते हैं, तो उसे हम होमो, मोनोटाइपिक जीनस बोलते हैं।
And genus having more than one type of species, तो उसको हम क्या बोलेंगे? पॉलीटाइपिक जीनस, यानी एक से ज्यादा। जैसे Solanum tuberosum, Solanum lycopersicum, Solanum esculentum, Solanum melongena, अलग अलग है। पैंथेरा लियो, पैंथेरा टाइग्रिस अलग अलग है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। तो लायन, लेपर्ड एंड टाइगर, ये क्या है? थ्री डिफरेंट स्पीसीज है और इसका जो कॉमन फीचर्स है वो एक दूसरे से बिलोंग मीन्स मिलता है और इसीलिए उसका जो जीनस है वो क्या है? पैंथेरा है। ये आपको याद रखना है बेटा। फैमिली, चलिए वही वही कॉमन कॉमन सी चीजें हैं। ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनरा, तो उसे हम क्या बोलते हैं? फैमिली बोल देते हैं, ठीक है ना। और एक दूसरे से वो उसमें सिमिलरिटी मिलते रहेगा, तो जो जीनस है वो उसमें सिमिलरिटी है अगर है, ठीक है ना, या स्पीसीज उसमें सिमिलरिटी है तो उसको हम क्या बोल देते हैं? फैमिली बोल देते हैं। तो फैमिली आर कैरेक्टर, ये बेटा ये ये पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन पूछे भी गए हैं, ये इंपॉर्टेंट है कि फैमिली का कैरेक्टराइजेशन जो है किस बेस पे होता है। तो वेजिटेटिव कैरेक्टर, उसके साथ साथ उसके रिप्रोडक्टिव फीचर्स, ये याद रखना है प्लांट स्पीसीज में, ये आपको याद रखना है। जो जेनरा है, सोलानम है, पिटूनिया है, डटूरा है, ठीक है ना, are placed in the family Solanaceae. इसको किस में रखा गया है? सोलेनेसी फैमिली में। इस पे भी क्वेश्चन आते हैं बेटा, इस पे भी क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन दे देता है सोलानम, पेटूनिया, डटूरा, स्टेटमेंट के बेस पे रहता है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे सोलेनेसी के बदले में हो सकता है फैमिली आपको मे बी मालवेसी दे दे, ठीक है ना, मालवेसी दे दे, और आपको पूछेगा कि क्या ये स्टेटमेंट सही है, है ना, तो आपको ये आइडेंटिफाई करना हो तो आप बोलोगे नहीं। स्टेटमेंट सही कब होगा? जब उसमें सोलेनेसी रहेगा तब। पैंथेरा और फेलिस, ठीक है ना, कैट जो है फेलिस एंड पैंथेरा जो है आपका टाइगर लायन वगैरह इसमें आएगा। तो ये प्लेस किया गया है फैमिली कौन से? फेलिडी में। ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है बेटा। And dogs are placed in the family Canidae, ठीक है, डॉग्स की फैमिली कैनिडी है और जो लायन है, टाइगर है, लेपर्ड है, कैट है, उसकी फैमिली फेलिडी है। The category like species, genus and family are based on, किसके बेस पे? सिमिलर कैरेक्टर्स के बेस पे। ये जो कैटेगरी है स्पीसीज, जीनस और फैमिली, ये किस बेस पे? तो सिमिलर, सिमिलरिटी कैरेक्टर है, that means कि एक ग्रुप से बिलोंग करता है। The next is the order. तो ऑर्डर में क्या आएगा? ये किसके हायर है? तो फैमिली के हायर है। ग्रुप ऑफ रिलेटेड कौन आएगा? तो ग्रुप ऑफ रिलेटेड फैमिली आएगा, है ना। तो category are identified based on aggregates of character. Aggregates यानी एग्रीगेशन का मतलब क्या? जमावड़ा होना, जमा होना, है ना, एक से ज्यादा कैरेक्टर कितने ज्यादा है। प्लांट्स लाइक जैसे फैमिली देखो कौन सा है, कॉन्वोल्वुलेसी है, सोलेनेसी है, इसको कहाँ रखा गया है? पॉलिनोमियल्स में। यह ऑर्डर कौन सा है? पॉलिनोमियल्स। किस बेस पे? ये ध्यान में देखो बेटा, यहाँ पे ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि अभी तक आपने जो फैमिली तक क्लासिफिकेशन देखा वो किस बेस पे देखा, तो वो आपने देखा किस बेस पे, vegetative character and reproductive character, ठीक है ना। लेकिन जब बात आप ऑर्डर की कर रहे हो तो किस बेस पे देख रहे हो बेटा, फ्लोरल कैरेक्टर के बेस पे, बेस्ड ऑन फ्लोरल कैरेक्टर। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो फैमिली जैसे फैलिडी है और कैनिडी है, कैनिडी डॉग से आपने देखा, फैलिडी में लायन, टाइगर, लेपर्ड है, कैट है। ये इंक्लूड्स होता है ऑर्डर कार्निवोरा, क्योंकि दोनों, ये दोनों टाइप के फैमिली जो है इनका एक ही कैरेक्टर है कि ये क्या है, कार्निवोरस है। ये क्या है, कार्निवोरस है। कार्निवोरस मतलब क्या, the organisms they are feeding on another organism, depending on another organisms for their foods. ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, समझ में आ रहा है आपको, क्लियर हो रहा होगा, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। If you have any query you may ask in Telegram. Telegram channel पे आप बायोलॉजी लॉन्चर पे पूछ सकते हो, व्हाट्सअप ग्रुप भी है हमारा, व्हाट्सअप चैनल भी है बायोलॉजी लॉन्चर से, वहाँ भी आप पूछ सकते हो, डिस्कशन कर सकते हो। The category includes related order, ध्यान में रखिए जो कैटेगरी है जिसमें रिलेटेड ऑर्डर है वो किसमें आ जाते हैं, क्लास में आ जाएँगे। ऑर्डर जैसे यहाँ पे प्राइमेट्स है, कंप्राइजिंग मंकी, गोरिल्ला, गिब्बॉन, ठीक है। तो ये इसको कौन से मैमेलिया में डाला गया। और मैमेलिया के बारे में आपको क्या बताया था सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि इनके पास क्या होता है, इनके पास होता है मेमोरी ग्लैंड, इनके पास होता है मेमोरी ग्लैंड। मेमोरी ग्लैंड यानी कि कौन सा, जो मिल्क प्रोड्यूस करता है, है ना, जो मिल्क प्रोड्यूस करता है, ठीक है, याद रखना आप, ठीक है। चलिए, order Carnivora that includes the animals like, जैसे टाइगर है, कैट है, डॉग है, ठीक है। तो ये भी किसमें आ गया, मैमेलिया में आ गया। ये भी किसमें आ गया, मैमेलिया में, ठीक है। देखो प्राइमेट्स के भी मेंबर, कार्निवोरा के भी मेंबर, दोनों कहाँ आ गए, मैमेलिया में आ गए। क्लासेस कंप्राइजिंग एनिमल्स, क्योंकि दोनों क्यों आ गए मैमेलिया में, क्योंकि दोनों के पास मेमोरी ग्लैंड्स है। क्लासेस कंप्राइजिंग एनिमल्स लाइक जैसे फिशेस है, एम्फीबियंस है, ठीक है ना, उसके बाद रेप्टाइल्स है, बर्ड्स है, along with the mammals constitute the next higher category that is the phylum. ये सब किसमें आ जाएँगे, एक common group that is the phylum. चाहे आपके फिशेस हैं, एम्फीबियंस है, रेप्टाइल्स है, बर्ड्स, ठीक है ना। तो फाइलम कौन सा, तो देखो बेटा फाइलम आपने दो पढ़ा है, तो ये जो फाइलम है that is the Chordata, ठीक है, ये कॉर्डेटा में आएगा। इससे नीचे जो है फाइलम कौन से रहेंगे बेटा, नॉन कॉर्डेट्स, ठीक है ना। नॉन कॉर्डेट्स में आपका हेमी कॉर्डेट से नीचे तक का रहेगा, इकाइनो कॉर्डेटा तक का, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Fishes, amphibians, reptiles, birds belonging to mammals are placed the phylum Chordata due to presence of notochord. ये मैंने आपको पहले बताया, नोटोकॉर्ड प्रेजेंस रहेगा तो कॉर्डेटा के मेंबर रहेंगे, ठीक है। बोथ मोनोकॉटिलिडन्स एंजियोस्पर्म का है और dicotyledon placed in the division angiosperm, ठीक है। इसको कहाँ रखा गया, एंजियोस्पर्म में रखा गया।
All animals belonging to various phylum assigned to the higher category that is the kingdom Animalia. जितने भी एनिमल्स आप पढ़ते हो सबसे हाईएस्ट रैंक उसका एनिमेलिया है। प्लांट में सबसे हाईएस्ट रैंक उसका प्लांटी है, ये याद रखना है। The taxonomic category from species to kingdom have been shown in ascending order. Species से जब आप किंगडम की तरफ जाओगे इसको असेंडिंग ऑर्डर, किंगडम से स्पीसीज की तरफ जाओगे तो descending order. Like, uh, family Convolvulaceae, Solanaceae are includes the order Polynomiales, है ना, किसमें रखा गया इसको? पॉलिनोमियल्स में। मेनली किस बेस पे? फ्लोरल कैरेक्टर। पहले आपको बताया हूँ कि जो ऑर्डर से फैमिली तक, अब तक अप टू फैमिली, ठीक है ना, अप टू फैमिली आपने जो क्लासिफिकेशन देखा वो वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर के बेस पे। उसके बाद ऑर्डर से जब आपने देखने लगे, ऑर्डर सॉरी हाँ ऑर्डर, ऑर्डर के इस पे जब देखने लगे तो वहाँ से किस बेस पे? फ्लोरल कैरेक्टर के बेस पे, ठीक है, फ्लोरल कैरेक्टर के बेस पे। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए ये चार्ट आपके बुक में भी होगा शायद से, और यहाँ भी आप देख लीजिए, यानी यहाँ पे मैन है यानी कि ह्यूमन, ठीक है, ह्यूमन होना चाहिए, कॉमन नेम ह्यूमन। तो जीनस इसका होमो है और स्पीसीज सेपियंस है, genus Homo, species sapiens, family Hominidae, primate में आता है, मैमेलिया में आता है। फिर ये मैमेलिया से किसमें चला जाएगा? कॉर्डेटा, है ना, कॉर्डेटा किसमें आएगा? तो कॉर्डेटा एनिमेलिया, है ना, और कॉर्डेटा जो है इसका ये क्या है? फाइलम है, और जो किंगडम है वो एनिमेलिया। हॉर्स फ्लाई है मस्का डोमेस्टिका, जीनस मस्का, है ना, स्पीसीज जो है किसमें आ गया? म्यूसिडा, एंड, uh, म्यूसिडी जो है ये गलती से आ गया है यहाँ पे, ठीक है, ये फैमिली है domestica, that is the species, ये आपको याद रखना है। म्यूसिडी फैमिली है, ऑर्डर डिप्टेरा है, क्लास इंसेक्टा है। मैंगो, मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा जो है जीनस है, इंडिका स्पीसीज है, एनाकार्डियसी इसका फैमिली है, सेपिंडल्स जो है ऑर्डर है, डाइकोटिलिडनी जो है इसका, डाइकोटिलिडनी जो है इसका क्लास है। ये डाइकोटिलिडनी जो है किसमें आ जाएगा? डिवीजन एंजियोस्पर्म में और किंगडम प्लांटी में, ठीक है। व्हीट है, ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम जीनस है, एस्टिवम इसका स्पीसीज है, पोएसी इसकी फैमिली है, पोएल्स ऑर्डर है, मोनोकॉटिलिडनी जो है इसका क्या है? तो मोनोकॉटिलिडनी जो है इसका क्लास है, इसका जो फाइलम, सॉरी डिवीजन रहेगा वो क्या रहेगा? एंजियोस्पर्म, है ना, इसका जो डिवीजन रहेगा वो क्या रहेगा? एंजियोस्पर्म, ठीक है, और किंगडम जो है वो क्या आ जाएगा? प्लांटी आ जाएगा, ठीक है बेटा। तो आज के सेशन में इतना ही रखने वाले हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरी रहा तो आप, अ, कमेंट सेक्शन में बताइए आपको वीडियो कैसे लगा, आपको एक एक पॉइंट समझ में आया, ये आप हमारे वीडियो में जरूर बताएँ, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, और आप हमारे बायोलॉजी लॉन्चर जो टेलीग्राम पे चैनल है, व्हाट्सएप पे चैनल है, उसे ज्वाइन कर लीजिए ताकि मैं आपको ये नोट्स वहाँ पे भेज सकूँ। चलिए, थैंक यू सो मच। आपको कोई भी प्रॉब्लम रहे, कोई भी समस्या रहे तो आप ज़रूर पूछिए ताकि आपको समझ में आए।